जन्पर संबल के चंदोसी में अखिल भार्टी उद्ध्योग वेपार मंडल ने जिलाधिकारी को एक ग्यापन उप जिलाधिकारी महेश पशाद दिक्षित के माध्यम से भेज कर चंदोसी तहसेल में मेडिकल कॉलिज बनाए जाने की मांग की ग्यापन के माध्यम से कहा गया कि राजे सरकार द्वारा संबल जिले में PPP मॉडल मेडिकल कॉलिज बनाने के आदेश दिये जा चुके हैं आदेश आने के बावजूत अभी तक मेडिकल कॉलिज के लिए कोई सरगर में शुरू नहीं हुई संबल जिले में चंदोसी काफी पिछड़ा हुआ है और यहाँ पर मेडिकल कॉलिज सुविधाय शूरूने के बराबर है अपातकाली सेवाओं के लिए मरीजों को मुरादबाद बरेली दिल्ली रेफर किया जाता है व्यपार मंडल ने मांग करते हुए का कि चंदोसी तहसिल में जगा चैनित करते हुए मेडिकल कॉलिज की संतुती प्रदान की जाए जिससे चंदोसी में आर्थिक विकास मेडिकल सुविधाय रोजगार छेत का विकास आदी मूलबुद आवेशक सुविधाय छेतर वास्यों को मिल सके चुगी चंदोसी में अभी तक राजी सरकार की तरफ से कुछ नहीं मिला है में चंदोसी तेहसिल के नागरिक अपने आपको ठगा सा महसूस कर रहे हैं ग्यापन सोपने वालों में जिलाद्यक्ष प्रेम ग्रोवर युवा प्रदेश मंतरी शहालम मनसूरी अनुजवाशणे उमेश शम्शी मुहम्मद राशीद विकास मिश्रा आदी शामिल थे मुक्र मंतरी योगी आदित नादी जी ने संबल जिले में मेडिकल कालेज खुलने की होशना की है पीपी मोडिल पर और संबल जिले में बनने के बाद चंदोसी को कुछ नहीं मिला है जो भी मिला है या बैजुई को मिला है या संबल को मिला है चंदोसी चेत्र के विकास के करने के लिए, अवम बेरोजगारी को खटम करने लिए घृत चौन्दोसी के जिससे क्लोड़89 मेटिकल कालेज चौन्दोसी में खुल जाएं, जिससे क्या होगा के चौन्दोसी का विकास होगा, चंदोसी जो आज अपने को थगा सा मान रहा है वो नहीं मन जाएगा और इसके अलावा चंदोसी के विकास के साथ साथ हमें बेरोजगारी से भो मिलेगी और हम जो है चाहते हैं कि मेडिकल कालेज चंदोसी में खुला जाए दियम महदे चंदोसी में भूमी निश्चत करें और चंदोसी में मेडिकल कालेज खुला जाए अज अचल भारति उद्योग वैपार मंडल ने जिला दिखारी के नाम इग्यापन उफजला दिखारी महदे चंदोसी के मार्धियम से भेजा है जिससे यह कहा गया है कि हमारी मांग वैपार मंडल कि लिए है कि राज्य सरकार ॹुके है तो हमारी मांग जगा को चाहिनित करके यह खोड़ा जाए शुकी चंदोसी में आपकालीन सेवाओं की बड़ी कि अ